हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल डाइनमिक नॉलेज गूरूप है मेरा नाम है विकास और फ्रेंट्स आज हम फाइंड 6 पे ऐसी क्लास करेंगे इसके बाद में आपको किसी क्लास करने की जरूरत नहीं है फाइंड 6 पे क्योंकि यहां पे हमारा पूरा कॉंसेट क्लियर हो जाएगा सबसे बड़ा जो डाउट है वो यह है कि 75 कोस्टन को फोर मिनट में कैसे किया जाए यकीन मानिए फ्रेंट्स वीडियो को बिलकुल इसकिपना करिए लाज तक आप वीडियो के पहुचेंगे तो आ जैसा कि मैंने कहा था कि बता दूगा क्योंकि यहां पे मेरे पास खुझ लगबग जो अभी एल्ट की टैस सीरीज चल लग है उनमें से 3-4 टैससी मेरे पास खुझ जो टैस सीरीज वाले हैं उन्होंने मेल करके मुझे आईडी पासवर्ट दे रखा है free of cost उन्होंने काया कि मतलब हमारी test series को suggest कर दो लेकिन friends उनकी rate थोड़े जादा है इस पज़े से मैं आपको नहीं बता रहा हूँ मैं सोच रहा हूँ कि मतलब जब result आपका आजाएगा तब तक हो सकता है कि मतलब थोड़े rate और डाउन कर दिये जाएं खासकर मेरे students के लिए जो मतलब मेरे channel से त्यारी कर रहे हैं उनके लिए तो हो सकता है कि आपके लिए मतलब direct आप phone करके अगर मतलब हमारे channel का नाम बताएंगे तो आपको discount कर देंगे और कम payment का option आपके लिए आएगा 300 को किसी के लिए आ रहा आपके लिए 200 का आएगा या फिर friend यह होगा कि आपको वो एक मतलब code दे देंगे जो code आप डालोगे तो आपको इस पर flat 100 rupees या 150 कर discount मेलेगा तो friends ऐसा है कि मैं खुद उन test series सी test लगा लेता हूं कभी-कभी जब आपके लिए class कराता हूं क्योंकि friends जब तक मतलब बंदा जो आपको बता रहा है वो खुदी practice नहीं करेगा या वो मतलब खुद रियल situation में नहीं जाएगा तब तक अगर वो बता रहा है तो उस पर आप एकीन नहीं कर सकते हैं तो friends यहां पर five six पर मैंने test लगाया तो पता जला 75 questions बड़े आराम से हो गए और question भी अच्छे खास सही थे गलत question बहुत कम थे तीन-चार question गलत थे तो आज उसी trick के बारे में आपको बताएंगे कि कैसे करना क्या है ठीक है क्योंकि friends यहां पर मतलब इस question में बहुत ज्यादा दिक्कत आज आती है तो आपको वैसा कुछ नहीं करना है यहां पर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली यह आप जाने तो सबसे पहले इसके rules क्या होते हैं उसको थोड़ा सा देख लेते हैं और जहां तक आपको पता ही होगा तो इसके इससे पहले friends बताएंगे कि 75 questions 4 minute में करने होते हैं इसके बाद picture placement position test इसमें भी आपको बहुत जादा दिक्कत हो रही होगी कि picture का placement में 36 questions 4 minute में पूछ लेते हैं और कई test series 75 questions 5 minute में पूछ रही हैं तो इस पे मतलब हम लोग practice अभी करेंगे और यह final class है इसके बाद आपको find six class या और भी यह classes आएंगे इसके बाद किसी की जरूवत नहीं है क्योंकि यह classes में तभी बना रहा हूं कि जब मैं खुद test series को attempt करके उसमें देख रहा हूं कि कैसा मतलब कैसे attempt करने में मतलब अच्छा performance आ रहा है उसके वेस्पर ठीके फ्रेंट तो सबसे पहले rules जान लेते हैं क्या होगा हमारे पास इस type का question होगा चार option होंगे इसमें हमें find six करना होगा अगर एक option में आपको किसी में six मिल जाता है और किसी भी option में अगर six नहीं मिलता है यह सारे examples मैंने बहुत chart के लिखे हैं तो इनको आप जरूर देखें इनसे आपका एकदम crystal clear concept हो जाने बाला है तो यहां पर एक option में आपको six मिल जाता है तो आपको option भी होगा ठीक है मतलब पहले में मिल जा रहा है तो पहला होगा दूसरे में मिल जा रहा दूसरा होगा और एक से ज्यादा में आपका six मिलता है तो आपका answer क्या होगा E option होगा ठीक उसके बाद में friends अगर आपका दो option में अगर मिल जाता है तब भी आपका option E होगा और एक में भी नहीं मिलता है तब भी आपका E होगा अभी देखते हैं option से आपको बिल्कुल clear हो जाने बाला है तो friends यहाँ पर जैसे कि question number 1 देखते हैं question number 1 में आप देखिए और बताइए कि इसका answer क्या होगा friends तो question number 1 में आपको देख रहा होगा कि देखो इस वाले में 6 है कहीं हाँ यहाँ पर एक में 6 है इसमें 6 है इसमें 6 है इसमें देखें है इसमें है तो इस वाले में है ठीक तो हम हमारा first का answer क्या हो जाएगा friends कि first का answer हो जाएगा दूसरी बात exam में हमें ऐसे नहीं देखना exam में हमें कैसे देखना बो चीज देखिए exam में क्या होगा कि हमारा जैसे कि यह a b c d option होगा और यहां पर ऐसे a b c d e होगा अब हमें exam में कैसे देखना बो चीज द्यान से समझो हमें एक नजर से इधर ऐसे इसे दिखते जाना हमें सिर्फ अगर जैसे find 6 करना है 5 करना है या 9 करना जो भी आदर हमें उस अंक पर ध्यान देना है जैसे हमने 6 पर हमारी नजर हमने देखा 6 सिन में से कहीं पहली इतनी स्वीट से नजर मानने कि हमें लगा हां b में है हम अपना करसर बी पर लेके जाएंगे जब तक यह बी पर लेके जाएंगे तब तक एक फिर नजर मारेंगे कि बी के अलाबा कहीं और है तो हम तुरंट e मारेंगे और नहीं है तो हम बी लगाएंगे इतना हम सि तो इधर को आपके option होंगे, आप इधर के लिए cursor लेके एक नजर मारते होगे, कि हाँ आपको कहीं नहीं दिखा, लेकिन जब तक आप ले जा रहे हो cursor, मतलब mouse से cursor को ले जा रहे हो, तब तक एक नजर और मारी किया किसी और में 6 है, अगर हाँ है, तो E नहीं तो भई option क्योंकि इस तरीके से प्रेक्टिस करेंगे, तो आप मतलब बहुत जल्दी catching power आपकी ज्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है, तो चलिए example को समझ लेते हैं, जैसे पहले का क्या हो जाएगा, एक में 6 था तो पहले का answer हो जाएगा 6, दूसरे का देखिए, दूसरे में आपको 4 option है, इस में से हमें find 6 करना, तो friends देख सकते हैं कि पहले option में 6 नहीं है, दूसरे में है friends लेकिन दूसरे में 2 जगे 6 है, ठीक है, तीसरे में कहीं 6 नहीं है, चौथे में कहीं 6 नहीं है, तो हमने क्या बताया था, एक ही option में अगर एक से ज़्यादा बार 6 हा जाता है, no problem हमारा answer Wई होगा, तो दूसरे का हमारा का friends हो जाएगा, दूसरे का हो जाएगा हमारा B, ठीक है, चलिए अदेखर सकते हैं, तीसरे में क्या friends देखो, पहले में क्या है, 6 है, और दूसरे में 6 नहीं है, तीसरे में 6 है, अब चौथे में 6 नहीं है, मतलब एक से ज्यादा option में, जब मतलब ऐसे देखते हुए इस पर दीखा ऐस देखते हुए पहली नजर में गए हमें नहीं देख पाया तो इक यह पर हम गए लेकिन तब तक हम a पर गए तब तक हमने साथ भुना यत ओर यह पर श करो और यह लगा दिया अलएगर नहीं भी मिला तो थोड़ा रिस ले attempt करने क्योंकि एक बात आप समझो कि अगर आपने जैसे एक option में देख लिए six है अब अगर आपको दूसरे option में भी six मिल गया ठीक है अगर आपने इसमें देखके ही डारेक्ट अगर लगा दिया option तो मतलब 50% चांस होगे आपके मतलब सही होने के 50% होगे और अगर हमें बाइद अभे जब हम नजर मारेंगे जब करसर ले जाएंगे तो नजर मारेंगे तो स्योर फ्रेंट रिख जाएगा प्रैक्टिस करेंगे यकीन मानिए कि आप कोश्चन बहुत अच्छे अच्छे यह है तो हम आंसर क्या लगा देंगे तो थर्ड का फ्रेंट क्या हो जाएगा इस तरीके से हमें कोश्चन करने है ठीक है चलिए देखते हैं फोर्थ फोर्थ में क्या है फ्रेंट देखिए 6 किसमें है इस बाले में 6 नहीं है यहां पर भी 6 नहीं है यहां पर भी नहीं यहा थोड़ा जाद अच्छे से समझ जाएगा जैसे फिप्ट कोस्टन देखिए फिप्ट में क्या पहले में 6 है हाँ है दो जगह है दूसरे में एक जगह है तीसरे में नहीं चौत्रे में तो फिरेंट्स यहां पे ऐसा कि स्वाल करेंगे जो मैंने तरीका बताया आप इसी तरीकों को फॉलो करिए और डेफिनेटली फिरेंट्स यहां पे फाइंड सिक्स का डाउट आपका हंडेड वन परसेंट आपका दूर हो जाएगा इसके अलाबा मैं नहीं समझता कि इससे अच्छा मतलब कोई मैथड हो सकता है कि पहले नजर में देखेंगे option को टिक करने के बढ़ेंगे और क्या करेंगे साथ मेना देखो यह जो आपका फॉर मिनृट का टाइम होगा इस फूर मिनुट में आपको अगर फाइंड सिक्स करना है नाइन करना फाइब करना फॉर करना उसके अलाबा फॉर मिनुट में आपको और कुछ नहीं सोचे नहीं नजर सिर्फ कुसी करें आगे बढ़ा देखा दूसरे में नहीं है तुरंत लगाया ओप्शन नहीं तो ई लगाया फटा फटा ऐसे आगे बढ़ेंगे आप डेफिनिटली फ्रेंट्स पूरा पूरा कोश्चन अटेम्ट करेंगे 75 तो फ्र पूरियों को लाइक करना बिल्कुल भी ना बूलें दोस्तों में साथ सेर करें और मिलते हैं अगले प्रैक्टिस सेट में मस्त रहें सुच्छत रहें और प्रैक्टिस करते हैं फ्रेंड्स